अस्सलामुअलैकुम। आज जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है KNIME टूल। KNIME क्या है हमारे पास? KNIME जो है हमारे पास एक ओपन सोर्स, एक हमारे पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर हम बहुत सारे एडवांस्ड काम कर सकते हैं, ठीक है। सो, आज जो है हमारे ये जो सीरीज का स्टार्ट होने लगा है, ये जो हम एक पूरी प्लेलिस्ट बनाने लगे हैं, ये है KNIME के बारे में, ठीक है। KNIME क्या है, ये आ, किस लिए यूज होता है, इसके Advantages क्या है, इसका पर्पस क्या है, ये सब हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। सो, हम देख लेते हैं कि KNIME क्या है हमारे पास। ओके जी, सबसे पहले तो हमारा आज का Agenda कि हम लोग जो है वो KNIME में क्या क्या देखेंगे आज। सबसे पहले हम उसके Installation स्टेप्स देखेंगे, हम देखेंगे कि KNIME है क्या, KNIME क्यों यूज किया जाता है, KNIME के Use cases क्या है और उसके Advantages क्या है हमारे पास। सो, सबसे पहली चीज हम देख लेते हैं Installation स्टेप्स, ठीक है। KNIME को इंस्टॉल करना सीख लेते हैं, फिर उसके बारे में आहिस्ता आहिस्ता चीजें जो है वो डिस्कशन, उस, उनकी डिस्कशन करते हैं, उनको डिस्कस करते हैं हम। ओके, सो स्टेप वन, आपने क्या करना है, गूगल पर जाकर सिंपल लिख देना है KNIME डाउनलोड या डाउनलोड KNIME, और आपके पास www.knime.com की जो पहली वेबसाइट आती है इनकी, आपने उस पर डाउनलोड्स पर क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट आप स्टेप टू पर आए। जिस टाइम आप स्टेप आपने डाउनलोड पर क्लिक किया, आपके पास एक ऐसी स्क्रीन खुल जाएगी, ठीक है। इस स्क्रीन पर जाकर आप अगर तो ये फिल करना चाहते हैं जो कि कंपलसरी नहीं है, अगर तो आप अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो फिल करना चाहते हैं तो आप कर दें, अगर नहीं करना चाहते तो सिंपली आप इन पर जो है चेक बॉक्सेस पर टिक कर कर यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर दें, ठीक है। स्टेप थ्री, आप जब डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे आपके पास नेक्स्ट स्क्रीन ये ओपन होगी, ठीक है। अब आपने देखना है कि आप कौन सा जो है वो यूज कर रहे हैं, विंडोज यूज कर रहे हैं, लिनक्स यूज कर रहे हैं, मैक यूज कर रहे हैं, तो अपने हिसाब से आप जो भी यूज कर रहे हैं, जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आपके पास है, विंडोज का है, लिनक्स का है, मैक का है, आप वहां पर जाकर अगर लिनक्स का है तो आप इधर डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे, मैक का है तो आप इधर डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे, विंडोज का है तो आप इनमें से किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं। सो लेट्स सपोज हम पहले वाले पर क्लिक कर देते हैं क्योंकि 486 MB है, तो हम जो अभी जो सबसे कम MB है हम उस पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। ये हमारे पास स्टेप थ्री था। देन स्टेप फोर, जब आपने उस पर क्लिक कर दिया वो डाउनलोडिंग पर लग जाएगा, ठीक है। वो आपको कुछ टाइम देगा, अगर आपका इंटरनेट स्पीड बहुत फास्ट है तो मे बी वो थोड़ा कम टाइम ले, लेकिन ये थोड़ा सा टाइम लेता होता है Installation में, ठीक है। तभी हमने इसको प्रैक्टिकली वहां से इंस्टॉल करके नहीं देखा क्योंकि वो टाइम कंज्यूमिंग था। बेहतर ये था कि हम स्टेप बाय स्टेप देख लें कि अब कौन से स्टेप में हम क्या करेंगे, कौन से स्टेप में क्या करेंगे, तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि इस तरह इस तरह इस तरह करके आपने इसको इंस्टॉल करना है। ओके, जब आपने उसको वहां पर डाउनलोड पर क्लिक कर दिया विंडोज के उस पर, तो अब वो जब उसने अपनी इंस्टॉलेशन कंप्लीट की तो आपके पास ऐसे फोल्डर में शो होना शुरू हो जाएगा। देन आप सिंपली क्या करें, जब डाउनलोड हो जाए आप इस पर क्लिक करें। देन आपके पास जब आप उस पर क्लिक कर देंगे आपके पास एक ऐसी स्क्रीन आ जाएगी, ठीक है। आपने सिंपल यहाँ पर जाकर वर्क स्पेस दे देनी है। वर्क स्पेस से मुराद क्या है कि यानी कि आप जहाँ चाहते हैं कि आप अपना इस KNIME को जो है ना रखना चाहते हैं, इस टूल को रखना चाहते हैं, इस एप्लीकेशन को रखना चाहते हैं, ठीक है। अगर आप कोई स्पेसिफिक जो है अपनी यहाँ पर देना चाहते हैं लोकेशन तो आप दे दें, अगर नहीं देना चाहते तो आप वहां पर ये जो बाय डिफॉल्ट है वही रहने दें, ठीक है। और जस्ट आपने लॉन्च पर क्लिक कर देना है, ठीक है। देन जब आप ये काम कर लेंगे उसके बाद आपके होम स्क्रीन पर एक ऐसा आइकन आ जाएगा जहां पर भी आपने इसको रखा होगा, डेस्कटॉप पे रखा होगा, सी में रखा होगा, डी में रखा होगा, जहां पर भी आपने जो है ना अपना इंस्टॉल करके रखा होगा, वहां पर आपको एक ऐसा आइकन शो होना शुरू हो जाएगा KNIME का। इसका मतलब क्या है कि आपका जो टूल है वो इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुली। ओके, देन जब आप KNIME पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ऐसी स्क्रीन खुल जाएगी, ठीक है। जब आपके पास ये स्क्रीन खुल जाए मींस कि आपका जो KNIME है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड हो चुका है, ठीक है। ये आपके पास वर्क फ्लो बेंच आ चुका है, KNIME का वर्क फ्लो बेंच आ चुका है। इसका मतलब ये है कि आपका जो KNIME है वो इंस्टॉल्ड हो चुका है। सो, ये सारा तो हमने देख लिया जस्ट इंस्टॉलेशन स्टेप्स कि आपने KNIME को इंस्टॉल करना कैसे है, क्या स्टेप्स है। एक एक स्क्रीनशॉट के साथ एक एक मैंने आपको एरो लगाकर क्लियरली बता दिया है कि इधर से आप इधर जाएं, इधर से इधर जाएं तो आपके पास ये KNIME इंस्टॉल हो जाएगा। होपफुली अब आपको इंस्टॉलेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। Then introduction to KNIME. KNIME basically है क्या? इंस्टॉल तो करना हमने देख लिया, अब हमें ये भी तो पता हो कि जो चीज हमने इंस्टॉल की है वो किस पर्पस के लिए की है, ये करता क्या है। सो, KNIME जो है ये स्टैंड क्या करता है, stands for constant information miner, ठीक है। KNIME की जो हमारे पास आप कह लें फुल फॉर्म है वो यही है, कॉन्स्टेंट इंफॉर्मेशन माइनर, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, KNIME जो है वो हमारे पास एक ओपन सोर्स डेटा एनालिटिक्स जो है वो प्लेटफॉर्म है, ठीक है। ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है ये हमारे पास। इस पे हमारे पास सिंपल हम क्या करते हैं कि जो भी हमारे पास प्रोग्रामिंग के कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको हम ड्रैग एंड ड्रॉप की मदद से इस टूल पर सॉल्व करते हैं। ये जो है हमारे पास data science को क्रिएट करने का एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है। लेकिन स्पेशली स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो कि नॉन कोडर्स हैं, नॉन प्रोग्रामर्स हैं। सो, जिनको प्रोग्रामिंग नहीं इतनी अच्छी आती, ऑब्वियसली कॉन्सेप्ट होना लाजमी है प्रोग्रामिंग का, ठीक है, नो हाउ आपको होनी चाहिए। बट अगर आपको बहुत अच्छी प्रोग्रामिंग नहीं आती, आप कोडिंग में एक्सपर्ट नहीं है, कोडिंग में अच्छे नहीं है, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके पास KNIME ऑलरेडी मौजूद है, ठीक है। KNIME में आपको क्या करना है, आपको जस्ट लॉजिक पता होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए, एंड आपने ड्रैग एंड ड्रॉप की मदद से पूरे पूरे अपने जो क्वेश्चंस हैं, पूरे पूरे एल्गोरिदम्स हैं, पूरे पूरे मॉडल्स आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये एक बहुत ही जबरदस्त टूल है स्पेशली नॉन प्रोग्रामर्स के लिए। मैं इसलिए बार बार कह रही हूँ नॉन कोडर्स, नॉन प्रोग्रामर्स, जो लोग ये इस बात की फिक्र करते हैं कि हम बाकी सब तो हमारे पास स्किल्स हैं बट हमारे पास हमारे पास कोडिंग की स्किल नहीं है, लाइक हम कोडिंग में इतने अच्छे नहीं है। तो अब ये एक ऐसा हमारे पास जो है ना इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म है, इंडिपेंडेंट टूल है कि जिसने हमें इस चीज में बाउंड नहीं किया हुआ कि हम लाइन ऑफ कोड लिखें एक एल्गोरिदम या एक मॉडल को इम्प्लीमेंट करने के लिए। हम ड्रैग एंड ड्रॉप की मदद से भी जो ऑटो जनरेटेड पीछे कोड हुआ होता है, ठीक है, आप जस्ट नोड्स होती हैं, आप उनको ड्रैग ड्रॉप करके आप सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप से खेलकर अपने एल्गोरिदम्स, अपने जो मॉडल्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो डेटा होता है, ठीक है, अगर किसी किस्म का भी आपके पास डेटा है, ठीक है, आपने उसको उसमें से हिडन पैटर्न्स फाइंड करने हैं, उसमें से कुछ मीनिंगफुल इंसाइट्स फाइंड करने हैं, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप कर सकते हैं KNIME से। हम क्या करते थे, अभी तक हम जो देखते आए हैं, हम कोडिंग करते आए हैं, ठीक है, हमने कुछ भी अभी तक हम पाइथन भी देख चुके हैं, ठीक है, स्पेशली हम पाइथन जो देख चुके हैं, हमने पाइथन में कोड किया हुआ है, ठीक है। आप पाइथन को, आपको पता है कि पाइथन में क्या होता है, आप लाइन ऑफ कोड लिखते हैं एक डाटा इंपोर्ट करने के लिए, आप लाइंस ऑफ कोड लिखते हैं एक डाटा को क्लीन करने के लिए। अगर आपने एक कॉलम भी डिलीट करना है तो उसके लिए भी आपको वो कोड लिखना पड़ता है, ठीक है। जबकि KNIME जो है वो एक ऐसा इन्वायरमेंट है, ऐसा डेवलपमेंट टूल है हमारे पास जिसने हमें इस चीज से, इस चक्कर से निकाल दिया है कि हम लाइंस ऑफ कोड लिखकर कोई चीज इम्प्लीमेंट करें, कोई चीज बनाएं, ठीक है। हम डायरेक्ट ड्रैग एंड ड्रॉप के थ्रू अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, मॉड्यूल्स कुछ इसके यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है। डेटा माइनिंग है, डेटा एनालिसिस है, डेटा मैनिपुलेशन है, बहुत सारे मॉड्यूल्स हैं और बहुत सारे एक्सटेंशन हैं इसके अंदर। डेटा माइनिंग का क्या मतलब होता है कि आप जो है क्लीन कर रहे हैं उसको, ठीक है, उसको आप कोई मीनिंगफुल इंसाइट्स उसमें से निकाल रहे हैं, कोई फ्रेश इंफॉर्मेशन आप उसमें से निकाल रहे हैं, ठीक है। डेटा एनालिसिस हमारे पास क्या है कि हम जो है डेटा को विजुअलाइज करना, जिसे हम कहते हैं, डेटा को देख रहे हैं, ठीक है, डेटा में से इंफॉर्मेशन निकाल रहे हैं, ठीक है, डेटा मैनिपुलेट कर रहे हैं हम, ठीक है। सो KNIME जो जो काम हम कोडिंग के थ्रू करते थे, अब वो सब हम independently drag and drop with nodes and connections करेंगे, ठीक है। हमें कोई जरूरत नहीं है कोडिंग की जो है, अब कुछ भी हमें बिल्ड करने के लिए कोड लिखने की, हम डायरेक्ट इस टूल में जाके हम कुछ भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, डाटा को क्लीन कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, विजुअलाइज कर सकते हैं, मॉडल बिल्ड कर सकते हैं, टेक्स्ट माइनिंग कर सकते हैं, हर किस्म का मॉडल हम बना सकते हैं। सो, एक बहुत ही जबरदस्त टूल है KNIME हमारे पास, ठीक है। और इसमें कैसे काम होता है, हम कैसे काम करते हैं, वो सब हम बहुत डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम जस्ट इंट्रो ले रहे हैं कि KNIME होता क्या है।
सो, KNIME की ना कुछ Lingo है। Lingo का मतलब ये कि आप कुछ कह लें, कुछ बज वर्ड्स है KNIME, जहां पर भी आप KNIME सुनेंगे ना तो वहां पर आपको ये कुछ पाँच छह सात लफ्ज हैं जो जरूर सुनने को मिलेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो आप देख लीजिए वर्क स्पेस। आगे जब हम टूल खोल कर भी देखेंगे, टूल के साथ भी देखेंगे कि वर्क स्पेस क्या होती है। वर्क स्पेस से मुराद ये है कि जहां पर आपका सारा काम जो है ना आप कर रहे होते हो, ठीक है, जहां पर आप अपना काम सारा स्टोर कर रहे होते हो, जिस जगह पर आप अपना काम कर रहे होते हो उसे हम कहते हैं वर्क स्पेस। वर्क फ्लो क्या होता है? KNIME में मैंने जैसे आपको पहले बताया कि हम कोडिंग तो कर नहीं रहे होते, हम क्या कर रहे होते हैं, बाय नोड्स ही जो है नोड बाय नोड एक कनेक्शन बना रहे होते हैं, ठीक है। तो जो नोड बाय नोड कनेक्शन बन रहा होता है वो हमारे पास बेसिकली क्या होता है, वो एक फ्लो बन रहा होता है, ठीक है, वो सारा एक फ्लो बन रहा होता है, उस फ्लो को हम कहते हैं वर्क फ्लो। अब यहाँ पर कुछ स्टेप्स में आपको एक वर्क फ्लो बताने की कोशिश की हुई है कि read data, clean data, filter data, train a model. सबसे पहले आप क्या करते हो, डाटा को रीड कराते हो, फिर आप उसको क्लीन करते हो, फिर आप डाटा को फिल्टर करते हो और फिर आप ट्रेन करते हो। तो ये क्या है, ये स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं ना, तो ये कोई फ्लो बन रहा है हमारे पास, ठीक है। KNIME जो है हमारे पास कोडिंग में हमारे पास कोई ग्राफिकल इंसाइट्स नहीं होती, ठीक है, ग्राफिकल विजुअलाइजेशंस नहीं होती हमारे पास, जबकि KNIME में हमारे पास जो वर्क फ्लोज होते हैं उनको हम ग्राफिकली इंप्लीमेंट कर रहे होते हैं। और I think ये ज्यादा इंटरेस्टिंग काम है, बजाय इसके कि वो आप बोरिंग कोड्स लिखें बैठ के, तो ये ज्यादा इंटरेस्टिंग है कि आप ग्राफिकली जस्ट नोड्स डाल रहे हैं, उनके कनेक्शंस बना रहे हैं, एक कलरफुल से स्क्रीन आप बना रहे होते हैं, उसमें आप डिफरेंट जो है वो ग्राफिक्स की इंसाइट्स को इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं। तो ये ज्यादा इंटरेस्टिंग है बजाय इसके कि हम कोड बैठ कर लिखें, ठीक है। सो हर स्टेप जो है डेटा एनालिसिस का वो एक छोटे से बॉक्स में हो रहा होता है जिसको हम कहते हैं नोड, ठीक है। हर स्टेप हम कोई भी स्टेप कर रहे होते हैं तो वो किसके थ्रू कर रहे होते हैं, एक नोड के कर रहे होते हैं, ठीक है। उसके बाद नोड होती क्या है, ठीक है। A node is the single processing unit of a workflow. एक वर्कफ्लो का जो है सिंगल प्रोसेसिंग यूनिट है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूँ मेरे पास एक वर्कफ्लो है। वर्कफ्लो जैसे मैंने आपको बताया कि पूरा हम फ्लो बना रहे होते हैं स्टार्ट से लेके एंड तक, ठीक है। Let's suppose मैं कहती हूँ कि मैंने एक जो है वो मॉडल इंप्लीमेंट करना है, अपने लीनियर रिग्रेशन का मॉडल जो है मैंने अपने टूल पर इंप्लीमेंट करना है। तो जहां से मैं स्टार्ट करूंगी डाटा कलेक्ट करने से लेकर डाटा को वो करने से विजुअलाइज करने तक या डाटा का स्कोर निकालने तक, एक्यूरेसी चेक करने तक, जो मेरा पूरा बीच में जो कुछ चंक्स बनेंगे, कुछ नोड्स बनेंगे, एक पूरा फ्लो बनेगा, उस पूरे फ्लो में जो एक एक मेरे पास यूनिट प्रोसेसिंग यूनिट होगा उसको मैं कहूंगी नोड, ठीक है। वो हमारे पास होता है नोड, ठीक है। नोड हमारे पास क्या करती है, हमारे पास नोड जो होती है वो इनपुट को लेती है, ठीक है, उसको प्रोसेस करती है और एक आउटपुट पोर्ट से जो है वो जो डाटा होता है उसको अगली नोड में ट्रांसफर कर देती है। एक नोड के तीन काम है, ठीक है, मतलब वो थ्री बेसिक स्टेप्स को फॉलो करती है। क्या, इनपुट लेती है, उसको प्रोसेस करती है और आउटपुट पोर्ट पर अवेलेबल कर देती है कि अब जाकर किसी और ने इसके साथ कनेक्ट होना है तो वो हो जाए।
देन एक नोड के हमारे पास थ्री स्टेट्स होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये जब हम आगे अभी जब इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाएंगे तो हमें ये चीजें पता होनी चाहिए कि नोड की स्टेट्स क्या होती हैं। तो नोड की हमारे पास तीन स्टेट्स होती हैं, रेड, येलो एंड ग्रीन। जैसे कि आप ट्रैफिक लाइट का आपको पता है कि रेड, येलो एंड ग्रीन है। रेड का क्या मतलब है कि रुका हुआ है। अभी जैसे आपने क्या किया, नोड को उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप किया, बट उस पर आपने कोई ना कोई फाइल डालनी है, ना आपने उस पर कोई काम करना शुरू किया, कुछ भी नहीं, आपने जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करके रखा हुआ है, स्टिल है, ठीक है, एक जगह पर है। आप इसको जो है लिंक कर सकते हैं ट्रैफिक लाइट से, ठीक है। तो अभी क्या है, आपकी नोड बिल्कुल स्टिल है तो वो रेड स्टेट में है। जैसे ही आपने उस पर कोई एक्शन परफॉर्म करना स्टार्ट किया ना, आपने एक फाइल उसके अंदर इंपोर्ट कर दी या आपने उसको कॉन्फ़िगर कर लिया, जैसे ही आपने उसे कॉन्फ़िगर किया उसका स्टेटस हो जाएगा रेड से येलो। अब ये कॉन्फ़िगर कैसे होता है, कॉन्फ़िगर का मकसद क्या है, मतलब क्या है, ये जब हम टूल पर जाएंगे तभी हमें समझ आएगी, ठीक है। अभी के लिए हमें इतना याद रखना है क्या कि नोड KNIME के जो नोड्स होती हैं उसमें थ्री स्टेट्स होती हैं। रेड जब वो बिल्कुल रुका हुआ है, उस पर कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हुआ, जब हम उसे कॉन्फ़िगर कर देते हैं तो वो येलो हो जाता है, और जैसे ही हमने उसको एग्जीक्यूट किया तो उसकी जो नोड की जो नीचे स्टेटस बना रहा होता है, टी आर एस हम उसे कहते हैं आई गेस, तो वो जो स्टेटस बना आ रहा होता है वो क्या हो जाता है, टी पी एस हम उसे कहते हैं, ट्रांसपेरेंट प्रोसेसिंग स्टेटस हम कहते हैं, ठीक है। ट्रांसपेरेंट प्रोसेसिंग स्टेटस जो होता है वो हमारे पास ग्रीन हो जाता है। ग्रीन का मतलब ये होता है कि जो काम हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उस नोड से वो उसने हमें परफॉर्म कर कर दे दिया है, ठीक है। अब अगर तो जो है हमारे पास रेड हो तो इसका मतलब ये है कि अभी हमने उसे उसके ऊपर कोई काम करना है। जब हम उसे कॉन्फ़िगर कर लेते हैं तो वो येलो हो जाती है, और जब हम उसको एग्जीक्यूट कर लेते हैं तो वो ग्रीन हो जाती है, ठीक है। और नोड्स के अंदर और भी नोड्स होती हैं जिनको हम कहते हैं मेटा नोड्स, इसका भी कॉन्सेप्ट हम अभी देखेंगे। सो, अगला जो हमारे पास पॉइंट है वो है वर्क बेंच। वर्क बेंच हमारे पास क्या होता है, वर्क फ्लो एडिटर होता है, ठीक है। वर्क फ्लो एडिटर जहां पर आप अपने वर्क फ्लोज को प्लेस करते हैं, ठीक है, जहां पर आप अपना वर्क फ्लो बना रहे होते हैं उसे हम कहते हैं वर्क बेंच। अब हम यहाँ पर पिक्चर के थ्रू देख लेते हैं जो हमने सारी बातें की। सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए आपको एक्सप्लोरर नजर आ रहा होगा। एक्सप्लोरर यहाँ पर क्या कर रहा होता है, जो भी काम आप इस टूल पर कर रहे होते हैं, ये इस वर्क स्पेस के ऊपर आप जो भी काम कर रहे होते हैं वो आपको यहाँ शो करेगा। कुछ यहाँ पर इसकी बिल्ट इन फंक्शनैलिटीज नहीं है, ये हम डिटेल में देखेंगे। यहाँ पर अभी जो आप जो काम कर रहे होंगे वर्क स्पेस के ऊपर वो यहाँ पर आपको शो होगा। ये आपके पास नोड रेपोजिटरी है, जो कि मैंने आपसे बात की थी कि नोड्स, आपको नोड का पता होना चाहिए। तो नोड क्या होती है, जो भी नोड होगी वो आपको यहाँ से मिलेगी, नोड रेपोजिटरी से मिलेगी। ये आपका वर्क फ्लो कोच है। वर्क फ्लो कोच क्या करते हैं, जो भी नोड आप ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, ठीक है, जो भी नोड होता है उसके अगली नोड की सजेशन देना शुरू कर देते हैं। आउटलाइन हमारे पास क्या होता है कि जो भी हम काम यहाँ ऊपर कर रहे होते हैं वो नीचे यहाँ पे हमें उसका ओवरव्यू दे रहा होता है। कंसोल हमारे पास क्या होता है, कंसोल में हमारे पास कोई भी एरर्स है या वार्निंग्स है हमें वो शो हो रही होती हैं, ठीक है।
डिस्क्रिप्शन, कोई भी नोड आपने ड्रैग एंड ड्रॉप किया, आप उस पर क्लिक करेंगे तो उसकी आपको डिस्क्रिप्शन शो होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। सो जब मैं आपको जस्ट ये वो बता रही हूँ बेसिक सा कि ये हमारे पास जो है वो स्क्रीन खुलती है। अब स्क्रीन के अंदर भी हम बहुत डिटेल में एक एक चीज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी आप इंट्रो है, ये इंट्रो वीडियो है, आपको पता होना चाहिए कि आपने इंस्टॉल कैसे किया, ठीक है, इंस्टॉल कैसे करना है, इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स क्या है, इंपॉर्टेंट इसकी Lingo क्या है, ठीक है, हमने वो देख ली। देन अब हम देखते हैं कि हम KNIME क्यों लें, क्यों चूज करें हम KNIME को। इस तरह तो हमारे पास बहुत सारे टूल्स हैं, पावर बीआई है, ऑरेंज है, काफी सारे ऐसे टूल्स हैं जो कि यही काम कर रहे हैं कि कोडिंग के बगैर जो है वो मॉडल्स को और बाकी मशीन लर्निंग के data science के कॉन्सेप्ट्स को जो है वो इम्प्लीमेंट करें। सो, हम KNIME ही हमने क्यों चूज किया, हमने बाकी टूल्स क्यों नहीं चूज किए, कोई इसकी स्पेसिफिक रीजन होगी, ठीक है। सबसे जो हम कह रहे थे ना प्राइमरी बेनिफिट है KNIME का, वो ये कि हमें ये विजुअल डाटा फ्लोज देता है, ठीक है। आप क्या कर रहे होते हैं, इंतहाई इजी टूल है ये हमारे पास, ठीक है, सबसे इजीएस्ट टूल है और सबसे मैं कहती हूँ इसको मतलब कि ये आपके पास एक ऐसा टूल है जो कि आपको सबसे एडवांस्ड फीचर्स प्रोवाइड करे, ठीक है, सबसे ज्यादा एडवांस्ड फीचर्स हमें KNIME प्रोवाइड करता है, ठीक है। हम ये देखेंगे भी, ठीक है, जब हम इसको देखेंगे तब हमें पता चलेगा कि किस सेंस में एडवांस फीचर्स की हम बात करें, ठीक है। पहला तो हमें जो इसका जो है आप कह लें कि आपको जो KNIME चूज करने की वजह ये है कि आपको इसमें कोडिंग नहीं करनी पड़ती, ठीक है। दूसरा ये, अगर आप बाकी ऐसे टूल से इसको प्रेफर करें तो उसकी वजह यह है कि इसके एडवांस्ड फीचर्स हैं, ये बाकी टूल से हमें ज्यादा एडवांस फीचर्स प्रोवाइड करता है, ठीक है। कोई कॉमन डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम्स को भी जो है ना ये सपोर्ट करता है, ठीक है। हम क्या कर रहे होते हैं कि data science के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं हम वो थ्रू KNIME इजीली इंप्लीमेंट कर सकते हैं। एक और चीज कि KNIME जो है वो सिर्फ हमारे पास विंडोज पर नहीं चलता, या आप किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पर चला सकते हैं, ठीक है। आपका कोई भी data science का काम है, आप कुछ भी कर रहे हैं, आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी जो है ऑपरेटिंग सिस्टम पर चला सकते हैं। ये स्पेसिफिक नहीं, इसने हमें बाउंड नहीं किया हुआ कि हम सिर्फ विंडोज पर ही इसको चला सकते हैं, ठीक है। और इस तरह का भी इसमें कोई वो नहीं है कि हाँ, सडन प्राइस इंक्रीज होगी इसकी या कुछ। फ्री टूल है, हम इसको पेड नहीं है, हम इसको डाउनलोड करते हैं, हम इसको यूज करना शुरू कर देते हैं। तो कुछ टूल्स जो हैं, बल्कि मोस्ट ऑफ द टूल्स हमारे पास पेड होते हैं। सो KNIME को चूज करने की कुछ ये बेसिक वजह थी कि हमने KNIME क्यों चूज किया, हमने कोई और जो है वो टूल चूज क्यों नहीं किया, ठीक हो गया। देन आप देखिए यहाँ पर आपको एक ये विजुअल से नजर आ रही होगी इमेज, ठीक है, जो आपको विजुअल विजुअलाइजेशन प्रोवाइड कर रही है। उसमें आप देखिए हमें ये कुछ बता रहा है कि KNIME के कुछ बेसिक फीचर्स हमें बता रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप देखिए KNIME में हमें हम यूज क्यों करते हैं, यहाँ पर अभी तो मैं आपको जो बार बार बात कर रही हूँ विजुअलाइजेशन विजुअलाइजेशन विजुअलाइजेशन, ये होती है हमारे पास विजुअलाइजेशन, ठीक है। जो हमें ग्राफ्स में, चार्ट्स में जो चीजें शो हो रही होती हैं उसे हम कहते हैं विजुअलाइजेशन। तो अब ये इसने मुझे पाई चार्ट शो करके इस तरह की चीजें, इस तरह के काम मुझे KNIME टूल करके देगा। मैं ये देखना चाहती हूँ कि मेरे जो टीवी शोज की लेंथ है उनके नंबर ऑफ सीजन्स क्या हैं और उनके, अ, उसके जो शोज हैं उनके दरमियान आपस में क्या लिंक है। तो ये आप देखें उसने मुझे ग्राफ के थ्रू बता दिया है। मैं कहती हूँ मूवीज क्या है और उनके मिनट्स क्या हैं, ये उसने ग्राफ के थ्रू बता दिया है। ये मूवीज और ड्रामास के उसने मुझे पाई चार्ट बना के दिखा दिया। यहाँ पर आप देख लें तो यहाँ पर भी उसने ईयर्स और शोज के दरमियान का जो एक आप कह लें लाइन प्लॉट करके दिखा दिया। सो, इस तरह की विजुअलाइजेशन जो कि हमें कोडिंग से नहीं पता चलती, कोडिंग से हम सिर्फ रेशियो निकाल सकते हैं, हम उसको ग्राफिकली इंप्लीमेंट करके नहीं देख सकते। तो KNIME में क्या होता है, KNIME में हम चीजों को इस तरह से इमेजेस की फॉर्म्स में, ग्राफ्स की फॉर्म्स में, टेक्स्ट की फॉर्म में, हर तरह से देख सकते हैं, ठीक है। सो हर तरह से KNIME जो है हमें, अ, जो है विजुअलाइजेशन प्रोवाइड करता है। देन नो कोड और लो कोड, या तो आपको कोड बिल्कुल ही नहीं करना पड़ता, लो कोड की भी जरूरत नहीं पड़ती बिल्कुल। अगर तो आप कोई ऐसी बुक रेफर कर रहे हैं ना, ऐसी हरकत आप कोई कर रहे हैं कि एक बुक पढ़ें कि कैसे हम एक दिन में जो है ना, एक वीक में हम डेटा साइंटिस्ट बन जाएं, तो ना करें, ठीक है। इसकी जरूरत नहीं है आपको एक वीक में डेटा साइंटिस्ट। डेटा साइंटिस्ट क्या होता है? डेटा साइंटिस्ट जो होता है उसके पास जो है ना वो तीन कॉन्सेप्ट होना बहुत जरूरी है। पहला ये कि उसको प्रोग्रामिंग की नॉलेज होनी चाहिए, दूसरा ये उसे मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स की नॉलेज होनी चाहिए, तीसरा ये उसके पास कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। अगर आपके पास इन तीनों में से एक भी चीज मिसिंग है ना तो आप डेटा साइंटिस्ट नहीं है। तो प्रोग्रामिंग, अभी हम स्पेसिफिकली बात यहाँ पर क्या करें प्रोग्रामिंग की, मैथ एंड स्टैट्स की कर लेते हैं। कम्युनिकेशन तो जाहिर है आपकी अपनी स्किल है जो कि कोई टूल आपको प्रोवाइड नहीं कर सकता, वो तो आपकी स्किल है। लेकिन मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स और प्रोग्रामिंग जो है वो आपको, वो आपके पास कोर स्टेप्स है एक डेटा साइंटिस्ट होने के लिए। तो अगर आप कोई बुक रीड करके डेटा साइंटिस्ट बन रहे हैं तो आप नहीं बन सकते। अगर आप प्रोग्रामिंग में थोड़े से वीक हैं, मैथमेटिक्स या स्टैटिस्टिक्स में वीक हैं, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, बुक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली KNIME टूल पर आकर आपकी लॉजिक बिल्डिंग होनी चाहिए, आपके पास कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए, ठीक है, जो कि टूल में तो कम्युनिकेशन स्किल नहीं यूज होगी ऑब्वियसली, बट मैंने आपको जैसे कि तीन जो है दुनिया बताई है डेटा, डेटा साइंटिस्ट बनने के लिए, जो तीन दुनिया की नॉलेज आपके पास होनी चाहिए वो होने के लिए कम्युनिकेशन भी उसमें जरूरी है। सो, अगर आपको प्रोग्रामिंग में थोड़ा लैग करते हैं या मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स में थोड़ा लैग करते हैं, तो आप क्या करें, सिंपली KNIME पर आ जाएं, ठीक है। KNIME आपको मैथ, स्टैट्स के, डेटाबेस के, अ, आप कह लें कि प्रोग्रामिंग के हर तरह के फीचर्स फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करता है। सो, इसलिए आपको कोड से तो छुटकारा मिल गया, कोड वाली जो आपकी वो एक टेंशन थी ना वो तो खत्म ही हो गई है, कोड को तो आप छोड़ ही दें।
Then KNIME के Use cases हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। Use cases से क्या मुराद है कि उसकी एप्लीकेशंस, ठीक है। अब आप देखें KNIME में हमारे पास रिस्क असेसमेंट, रिस्क असेसमेंट किस तरह हो रही है। आपने कस्टमर की एक हिस्ट्री ली, आपने उसके ऊपर एक मॉडल लगा दिया, डाटा कलेक्ट किया ना, उसके ऊपर आपने मॉडल लगा दिया, मॉडल ने आपको जी प्रिडिक्ट करके बता दिया कि कितना रिस्क है, रिस्क हाई है या रिस्क लो है। लो और हाई में देखिए नीचे उसने क्या रिस्क बताया कि हाई है। इसी तरह मतलब क्या किया आप उसमें सिंपल सिंपल क्या कर रहे हैं, कोई कोड नहीं कर रहे, आप जिस कस्टमर के डाटा कलेक्ट कर रहे हैं उसमें मॉडल इंप्लीमेंट करें और मॉडल को ट्रेन टेस्ट वाला आपने उसमें बस नोट लगा दिया और वो आपको बता रहा है कि रिस्क आपका हाई आएगा या लो आएगा। इसी तरह कस्टमर सेगमेंटेशन आप देख लें तो आप क्या कर रहे हैं, वही कस्टमर के जो है ना डाटा कलेक्ट कर रहे हैं कि उनका बिहेवियर क्या होगा, उनके डेमोग्राफिक्स क्या है, उनके रिवेन्यूज क्या है, उसके ऊपर भी आपने मॉडल लगा दिया, उसने आपको कस्टमर की सेगमेंटेशन करके बता दी, अलग अलग तरह के कस्टमर जो है ना उनकी अलग अलग कैटेगरी बना के दे दी, ठीक है। उसके बाद चर्न प्रिडिक्शन, चर्न प्रिडिक्शन मतलब हैप्पी और सैड, ये आप देखना चाह रहे हैं कि कस्टमर जो है वो हैप्पी था या सैड था, सो इस तरह वो आपको उसने चर्न प्रिडिक्ट करके बता दिया। डिमांड प्रिडिक्शन कि अगर जिस तरह आप देख लें हमारे पास होगी उबर हो गई, करीम हो गई, ठीक है, तो वो क्या कर रहे होते हैं उबर और करीम में ये सारा काम हमारे पास किस तरह हो रहा होता है कि क्या वो वैसे ही बैठे बैठे उन्हें ख्याल आ जाता है कि आज जो है हमें इतनी जो है वो सर्विस देनी होगी, आज इतनी, नो, पीछे पूरा data science हो रहा होता है। आपके पास पूरा data science का एल्गोरिथम होता है जिससे जो उबर्स होती है, करीम होती है, वो उसे सेंस कर रही होती है। अब वो भी क्या कर रहे होंगे, ऑब्वियसली वो बैठ के हर चीज का कोड तो लिखने से रहे, और ऑब्वियसली अब जब हमारे पास एक चीज है, एक ऑटोमेटिक टूल है हमारे पास, उसको यूज करते हुए हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि किस एरिया में हमें कितनी जो है ना वो सर्विसेज प्रोवाइड करनी है, कितनी कार्स प्रोवाइड करनी है, कितनी देनी है, कितनी नहीं देनी, कितनी दे दी हुई है। मतलब ये जो पूरा हम जो कहते हैं ना, एक पूरा ये जो सेगमेंट होता है, ये पूरा हम data science, data science के थ्रू हो रहा होता है, और data science को जो हमारा जो टूल है KNIME, वो सारा सेंस कर लेता है, ठीक है, वो सारा data science पर काम करता है KNIME हमारा, ठीक है। उसके बाद एक आप एक और चीज देखें, सेंटिमेंट एनालिसिस। ये हम आगे हमने डिटेल में बहुत डिस्कस करना भी है सेंटिमेंट एनालिसिस। फॉर एग्जाम्पल आपने, आपने एक मोबाइल फोन लिया या आपने एक मोबाइल फोन लेना है, ठीक है, आपने उसके बारे में सर्च किया, फॉर एग्जांपल यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी एस सेवन एज का दिया हुआ है, ठीक है, आपने फोन खरीदना है। आप क्या करते हैं, फोन खरीदने से पहले प्राइमरी स्टेप जो है हम लोगों का वो यही है कि हम चेक करते हैं कि इसके रिव्यूज क्या हैं, कितने लोगों ने जो है ना कहा है कि ये सही है और कितने लोगों ने कहा है ये सही नहीं है। और ये बड़ा पावरफुल जो होता है हमारे पास इम्पैक्ट पड़ता है इसका कि हम जो रिव्यूज पढ़ते हैं हम उसके, उसके मुताबिक ही जज करते हैं कि यार अच्छा ठीक है फाइव स्टार्स है मतलब ये वाकई अच्छा है, लोगों ने इसको पसंद किया है। अगर वो एक स्टार है तो हम भी कहेंगे यार नहीं इसका तो किसी ने पसंद ही नहीं किया, हम भी इसको नहीं खरीदेंगे, ठीक है।
तो जो आप रिव्यूज देख रहे होते हैं, जो आप फीडबैक देख रहे होते हैं, फीडबैक से जो आपको अंदाजा हो जाता है ना कि ये हमने चीज खरीदनी है या नहीं खरीदनी, इसको हम कहते हैं सेंटीमेंट एनालिसिस, ठीक है। तो ये भी हमें KNIME टूल में, KNIME टूल, अब देखिए आप, मैंने आपको बहुत कॉमन बेसिक एग्जांपल्स एप्लीकेशंस इसके निकाल कर बताई हैं जो हमारे रियल लाइफ सिनेरियोज की हैं, ठीक है। रियल लाइफ में अब जैसा टूल है, हम सोचें कि टूल है वो तो सिर्फ कोड का काम कर रहा है, नो, रियल लाइफ सिनेरियोज को इम्प्लीमेंट कर रहा है वो हमारे पास, ठीक है। तो जो फीडबैक है कि बैड है या गुड है, ये हमारे पास होता है सेंटिमेंट एनालिसिस जो कि हम KNIME के थ्रू करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं KNIME के कुछ Advantages. हमारे पास Advantages क्या हैं इसके। सबसे पहले तो बहुत आसान है इसको यूज करना, ठीक है, बहुत आसान है और बहुत इसको कह लें आप कि हमारे पास इम्पोर्टेंट है एक तरह से। अगर आप देखें तो अगर आपको कोडिंग नहीं करनी तो आपको कुछ ना कुछ तो करना है ना, ठीक है, तो आपके लिए बेनिफिशियल है ये, ठीक है। दूसरा, आपको या तो कोई प्रोग्रामिंग का एक्सपीरियंस नहीं चाहिए या थोड़ा सा भी है, थोड़ा सा होना तो जरूरी है, लेकिन अगर नहीं है तो भी कोई बात नहीं है, ठीक है। प्रोटोटाइपिंग के लिए बहुत अच्छा है, बहुत सारी फंक्शनैलिटीज हैं इसमें हमारे पास, ठीक है, बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल टूल है। एक्टिव कम्युनिटीज में जो होती है बहुत होती है, लाइक लोग जो है वो आकर यहाँ पर अपने काम को अपलोड कर रहे होते हैं, यहाँ से काम ले रहे होते हैं, ठीक है, एक्सटेंसिबल है, फीडबैक इसका विजुअल है। सो KNIME हमारे पास एक बहुत ही ज्यादा जबरदस्त टूल है, ठीक है, जिसपे हमें जो है आ, क्या कहते हैं, इतनी मेहनत आप कह रहे नहीं करनी पड़ती, हमारे जो है वो मेहनत कम है और हमें आउटपुट उसका ज्यादा मिल रहा होता है। सो, अब KNIME का हमने इंट्रो ले लिया कि KNIME होता क्या है, कैसे इस पर काम हम करेंगे। अब हम KNIME को सीखेंगे, ठीक है। ये तो हमने जैसे एक इंट्रो लिया ना कि KNIME है क्या बेसिकली। अब हम KNIME को आहिस्ता आहिस्ता आगे वाली आने वाली वीडियोस में हम इसको सीखेंगे। होप सो आपको ये समझ आया होगा। Thank you so much.